नमस्कार दोस्तों, स्वागत और अभिनंदन है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस YouTube platform learn nursing concept के अंदर। जी हाँ दोस्तों, पिछले कुछ कई दिनों से कुछ हेल्थ इश्यूज होने की वजह से हमारी ये जो रेगुलर क्लासेस है कंडक्ट नहीं हो पा रही थी, परंतु आप सभी की दुआओं से एक नई immunity का फॉर्मेशन हुआ है और हम लौट आए एक बार फिर से। और उसी कड़ी के अंदर लर्निंग सीरीज़ के अंदर आज का हमारा जो बेसिक टॉपिक है वो है आपका immunoglobulins. नॉलेज के पर्पज से जानना बहुत ज़रूरी होता है कौन से immunoglobulins होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं, क्या क्या फंक्शंस होते हैं, और एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एक दो सवाल यहाँ से ज़रूर बनते हैं, इसलिए हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो आइए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। हम सारी डिटेल से देखेंगे कितने टाइप्स होते हैं विथ ट्रिक्स। ये मेरी गारंटी है कि हम भूलने नहीं देंगे, ऐसे ट्रिक्स आपको बताएंगे कि कौन से टाइप्स होते हैं और उनके क्या क्या फंक्शंस होते हैं। विथ ट्रिक्स हम पढ़ेंगे ताकि हमारे रिमेंबर करने में ईजी हो। तो आइए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। देखिए immunoglobulins क्या होता है immunoglobulins, इसका मतलब समझने के लिए आ, मैं हमेशा रिकमेंडेड करता हूँ कि आ, किसी वर्ड का मतलब उस वर्ड के अंदर ही होता है, है ना। जैसा कहा जाता है कि क्वेश्चन का आंसर ऑप्शंस में नहीं होता, उसके क्वेश्चन के अंदर होता है। तो उसी प्रकार immunoglobulin जो है इसका मतलब इसी के वर्ड के अंदर अपन देखते हैं। आ, इसको थोड़ा डिवाइड करते हैं। अगर इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर जो है माय डियर फ्रेंड्स आपके क्या वर्ड निकल के आएगा, एक होता है इम्यूनो, क्या होगा, एक आता है इम्यूनो और दूसरा होता है आपका ग्लोबुलिन। दो वर्ड आते हैं, इम्यूनो और ग्लोबिन। देखिए इम्यूनो का मतलब होता है हमारा कहीं ना कहीं ये रिलेटेड है कहाँ से, immune system से। किससे है, immune system से। एक वर्ड का मतलब हो गया immune system, हम यहाँ लिखते हैं immune system. और दूसरा जो आपका ग्लोबुलिन है माय डियर फ्रेंड्स, ये जो ग्लोबुलिन होता है हमने पढ़ा था आपकी बॉडी के अंदर मेजर दो प्रोटीन होती हैं, एल्बुमिन और ग्लोबुलिन, ठीक है। तो ये जो ग्लोबुलिन होता है क्या होता है, एक प्रोटीन पार्ट होता है। क्या होता है, इट इज ए प्रोटीन, है ना, ये होता है आपका प्रोटीन। तो हमने इसको डेराइव किया है और क्या निकला है, immune system और प्रोटीन। तो immunoglobulins क्या होते हैं, वो कुछ प्रोटीन्स होते हैं जो कहीं ना कहीं रोल प्ले करते हैं हमारे immune system के अंदर। अब immune system क्या करता है, जब हमारी बॉडी के अंदर कोई वायरस और बैक्टीरिया की एंट्री होती है, बाहर से फॉरेन बॉडी का इंजेक्शन होता है या एंट्री होती है, तो हमें हमारी बॉडी को प्रिवेंट करने, इन्फेक्शन से प्रिवेंट करने के लिए immune system एक फौज तैयार करता है, एक आर्मी तैयार करता है। और वो जो आर्मी होती है हमारे उस बैक्टीरिया या वायरस जो बाहर से बॉडी के अंदर आया है उससे फाइट करती है, phagocytosis का प्रोसेस करती है और हमारी बॉडी को इन्फेक्शन से और अदर डिजीज कंडीशन से प्रिवेंट करती है। और उस फौज या आर्मी को हम क्या कहते हैं, immunity. उसको immunity के नाम से जाना जाता है। तो अल्टीमेटली हमारा immune system हमको क्या देता है, immunity देता है। क्या देता है, immunity.
This is the immunity. तो हमने देखा तो immunoglobulins जो होते हैं वो हमारे immune system में क्या देते हैं, immunity देने का काम करते हैं, जो किससे मिलकर बने होते हैं, बेसिकली स्पेशल टाइप के कुछ प्रोटीन्स होते हैं। अब ये जो immunoglobulins हैं my dear friends, ये और कुछ नहीं है, इनको एक शॉर्ट टर्म के अंदर एक और वर्ड से नाम जान सकते हैं, उसको अपन कहते हैं आपके antibodies. उसको क्या कह सकते हैं, antibody. This is the antibodies. और antibodies क्या होते हैं आपके, जो हम पढ़ते हैं ना, जब कोई फॉरेन बॉडी हमारे बॉडी के अंदर आती है तब उस फॉरेन बॉडी से फाइट करने के लिए, उसको प्रिवेंट करने के लिए, किलिंग करने के लिए हमारी बॉडी immune system एक रेस्पॉन्स तैयार करती है। और वो जो एंटीबॉडी होती है जो बाहर से वायरस आया उसको क्या कहा जाता है, एंटीजन कहा जाता है। उसको क्या कहते हैं, एंटीजन। और उस एंटीजन से फाइट कौन करता है आपका, antibodies. और वो जो एंटीबॉडी है जब फाइट करेगी तो एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बनेगा और उस बैक्टीरिया वायरस की किलिंग होगी। और अल्टीमेटली ये काम कौन करता है, हमारी immune system करता है और हमारी immunity करती है। तो हमने क्या कहा, immunoglobulin जो होते हैं वो प्रोटीन से मिलकर स्पेशल टाइप्स के बने होते हैं, जो क्या करते हैं, antibodies मिल मिलाकर हमारे immune system को प्रिपेयर करते हैं और हमको immunity देते हैं, जो क्या करता है, बैक्टीरिया वायरस की किलिंग करता है। आई बात समझ में। अब हमने देखा कि जब phagocytosis का प्रोसेस ही antibodies करती हैं तो हमारी बॉडी के अंदर ऐसी कौन सी स्पेशल टाइप की सेल्स होती हैं जो phagocytosis या बैक्टीरिया वायरस की किलिंग करने के लिए हेल्प करती है। Can you identify? Yes, this is the WBC, white blood cells. White blood cells ही वो सेल होती हैं जो क्या करती है, हमारे इन्फेक्शन से प्रिवेंट करती है। तो ये antibodies बनती किससे, बेसिकली wbc से। और wbc को हम और एक नाम से जानते हैं, हम कहते हैं ल्यूकोसाइट्स। क्या बोलते हैं, ल्यूकोसाइट्स। आई बात समझ में। हमने क्या देखा कि immunoglobulins वो स्पेशल टाइप के प्रोटीन्स होते हैं जो antibodies जो wbc मिलकर बनाती हैं और जो आने वाले एंटीजन से फाइट करके हमारे immune system को एक फॉर्मेशन करती है और immunity के द्वारा हमको बॉडी को इन्फेक्शन से प्रिवेंट करती हैं। तो ये हमने बेसिक सिंपल मीनिंग देखा, इसमें कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, हमको सिंपली समझ में आ गया कि वर्ड का मतलब क्या है। अब अपन देखते हैं कि बेसिकली ये जो immunoglobulins होते हैं, कभी कभार इसके शेप के बारे में पूछा जाता है, है ना। immunoglobulins का जो शेप होता है my dear friends, वो आपके वाई शेप का होता है। immunoglobulins कैसा होता है, स्पेसिफिकली वाई शेप का। हम यहाँ पर लिखते हैं immunoglobulin जो शेप होता है, शेप कैसा होता है आपके वाई शेप का, स्पेसिफिकली वाई शेप का होता है, है ना। कैसा होता है अभी अपन देखेंगे। अब अपन क्या करते हैं, इनके कुछ बेसिक जो स्ट्रक्चर्स होती है उसके बारे में बात करते हैं। तो immunoglobulins का जो स्ट्रक्चर होता है my dear friends, वो बेसिकली immunoglobulins के अंदर स्ट्रक्चर की बात करें तो इसके अंदर बेसिकली फोर आइडेंटिकल चेन होती है। क्या होता है, ये जो वाई शेप के immunoglobulins होते हैं इसके अंदर फोर बेसिकली आइडेंटिकल चेन्स होती है। स्ट्रक्चर के अंदर की बात करें, इसके अंदर होती है फोर आइडेंटिकल चेन होती है, है ना। ये जो फोर आइडेंटिकल चेन होती है हमारे फ्रेंड्स, इसके अंदर फर्दर टू एच चेन होती है और टू लाइट चेन होती है। ये जो फोर आइडेंटिकल चेन होती है ये किससे मिलकर बनी होती है, इसके अंदर टू होती है एच चेन और दो होती है आपके एल चेन। आई बात समझे, two H chain and two L chain. अब ये जो आपके यहाँ पर एच चेन हमने लिखा है, एच चेन का क्या मतलब होता है हमारे फ्रेंड्स, एच चेन यहाँ पर डिनोट करती है हैवी चेन। एच चेन का क्या मतलब है, हैवी चेन। और ये जो एच एल चेन हमने लिखा है, दो एल चेन, एल चेन का मतलब होता है लाइट चेन, है ना। एच चेन मतलब हैवी चेन, एल चेन मतलब लाइट चेन। तो एच चेन जो होती है वो डिनोट करती है आपके हैवी चेन, हैवी, और एल चेन का मतलब होता है लाइट चेन, ठीक है। तो ये इसका सिंपल मीनिंग है। फोर आइडेंटिकल चेन्स होती हैं जो बेसिकली दो दो, एक हैवी चेन और दो आ, आपके लाइट चेन से मिलकर बनी होती है, दो और दो चार। अब ये जो दो एच चेन और जो एल चेन होती है हमारे फ्रेंड्स, ये बेसिकली पॉलीपेप्टाइड नेचर की होती है। कैसी होती है, इनका नेचर पॉलीपेप्टाइड नेचर का होता है, है ना। ये जो होती है आपके पॉलीपेप्टाइड, या ये पॉलीपेप्टाइड की मिलकर बनी होती है। जैसे अपन नर्वस सिस्टम के अंदर न्यूरॉन को पढ़ते हैं, एक्सोन्स को पढ़ते हैं, तो वो वहाँ पर जो होता है बेसिकली फॉस्फोलिपिड का बना होता है। तो उसी प्रकार से यहाँ पर ये जो दो चेन होती है, चार चेन होती है ना, तो ये बेसिकली पॉलीपेप्टाइड से मिलकर बनी होती है, जो इसकी केमिकल नेचर को इंडिकेट करती है। अब अपन इसकी जो स्ट्रक्चर देखते हैं ना बेसिकली कि immunoglobulins दिखते कैसे हैं। अब यहाँ पर हम इनके स्ट्रक्चर्स बनाते हैं। तो ये हमने क्या देखा है immunoglobulins का बहुत ही बेसिक स्ट्रक्चर। हमने क्या बोला था, immunoglobulins होते हैं आपके वाई शेप के होते हैं, तो ये कुछ इस टाइप से दिखते हैं। अब क्या क्या इसके अंदर केमिकल फॉर्मेशन होता है, क्या क्या केमिकल इसके अंदर और स्ट्रक्चर के अंदर डीपली होता है, वो अपन थोड़ा देखने की कोशिश करते हैं। देखिए यहाँ पर जो होता है इसके अंदर बेसिकली दो चेन होती है ना, हमने पढ़ा था यहाँ पर फोर आइडेंटिकल चेन होती है, आपकी दो एल चेन होती है और दो एच चेन होती है। कौन कौन सी एच चेन और कौन कौन सी एल चेन होती है वो हम यहाँ पर थोड़ा डिनोट करते हैं। ये जो होता है हमारे फ्रेंड्स, ये जो बेसिकली छोटी वाली जो चेन है इसको अपन कहते हैं एल चेन, इसको क्या कहेंगे, लाइट चेन। तो ये यहाँ हम लिखते हैं, ये आपकी क्या हो गई, एल चेन या लाइट चेन, ठीक है, ये हो गया आपके लाइट चेन। और ये जो आपके लंबी वाली पूरी चेन है इसको अपन क्या बोलते हैं, ये जो बड़ा वाला पोर्शन है दोनों, इसको अपन बोलेंगे हैवी चेन। इसको क्या बोलेंगे, heavy chain, that is the heavy chain, heavy chain, ठीक है। तो एक आपके एल चेन, एक लाइट एच चेन। इधर भी आपके वापस again this is the L chain and this is the again H chain, ठीक है, इसको अपन एच चेन कहते हैं और ये एल चेन। ठीक है, हमने देखा दो एल चेन होगी और दो एच चेन हो गई। अब अपन बात करते हैं इसके अंदर और क्या-क्या चीज़ें होती हैं। अब ये जो दो एच चेन होती है हमारे फ्रेंड्स, ये आपस में एक बॉन्ड से कनेक्टेड होती हैं और ये जो आपकी एच चेन होती हैं इन दोनों के बीच में एक बॉन्ड होता है जिससे ये आपस में कनेक्टेड होती हैं। उस बॉन्ड को कहते हैं हमारे फ्रेंड्स आपके डाइसल्फाइड बॉन्ड। उसको क्या कहते हैं? डाइसल्फाइड। मतलब ये जो आपके दो एच चेन होती हैं वो आपस में डाइसल्फाइड बॉन्ड से क्या होती है? कनेक्टेड होती है। उसको क्या कहते हैं? Disulphide. That's the disulphide, single one और ये डबल वन एस जो हमने केमिस्ट्री के अंदर पढ़ते हैं इसके अंदर बॉन्ड होता है। तो ये सल्फर के बॉन्ड होते हैं जो बेसिकली इसको क्या कहेंगे? डाइसल्फाइड बॉन्ड। मतलब दो सल्फर के बॉन्ड मिलकर बने होते हैं। इसको अपन क्या कहते हैं? डाइसल्फाइड बॉन्ड। हम यहाँ पर लिखते हैं this is the disulphide bond, disulphide bond. ठीक है, ये इसको हमने क्या कहा? Disulphide bond. अब ये जो आपकी एल चेन और एच जो दो एच चेन कनेक्टेड होती है डाइसल्फाइड बॉन्ड से, उसी प्रकार आपकी जो लाइट चेन है और ये अगेन एच चेन है, ये भी आपस में कनेक्टेड होती है किससे? आपके डाइसल्फाइड बॉन्ड से। हम यहाँ पर क्या लिखते हैं? This is the again disulphide bond, this is the S S. तो ये आपस में किससे कनेक्टेड होगी? वापस आपके डाइसल्फाइड बॉन्ड। ठीक है, तो ये क्या हो गया? आपके डाइसल्फाइड बॉन्ड हो गया। आई बात समझ में ये। अब नेक्स्ट अपन मूव करते हैं फर्दर। अब देखिए ये जो immunoglobulins होते हैं इसके अलग-अलग कुछ रीजन्स होते हैं। इसके अंदर क्या होते हैं? अलग-अलग से बहुत सारे रीजन होते हैं। कौन-कौन से रीजन होते हैं वो यहाँ पर अपन बात करते हैं। तो देखिए यहाँ से लेकर ये जो थोड़ा सा इसको डिवाइड करते हैं, अलग-अलग रीजन इसके बनाते हैं। कौन-कौन से रीजन होते हैं वो अभी अपन बनाते हैं। देखिए यहाँ से लेकर ये जो इतना पोर्शन होता है ना, जो हमने यहाँ पर ब्रेकडाउन किया है इनका, इस रीजन को बोला जाता है हमारे फ्रेंड्स वेरिएबल रीजन। उसको क्या बोलेंगे? वेरिएबल रीजन। क्यों बोलेंगे वो अभी अपन डिस्कस करेंगे। इसको बोलते हैं वेरिएबल, वेरिएबल रीजन। ठीक है, तो यहाँ भी ये क्या हो गया? आपके वेरिएबल रीजन हो गया। ठीक है, अब ये जो यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा पोर्शन है माय डियर फ्रेंड्स, उसको अपन बोलेंगे कांस्टेंट रीजन। उसको क्या बोलेंगे? कांस्टेंट रीजन। तो हम डिस्कस कर सकते हैं, हम इस साइड में लिख देते हैं ना, पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो पीछे बचा पार्ट है इसको बोलते हैं कांस्टेंट रीजन। क्यों बोलते हैं अभी डिस्कस करेंगे। That is the constant कांस्टेंट रीजन, ठीक है। ये हो गया आपके पूरा हो गया कांस्टेंट रीजन, और ये होता है आपके वेरिएबल रीजन। अब वेरिएबल रीजन की बात करें तो इस वेरिएबल रीजन के आगे भी एक और प्रोसेस होता है, और वो क्या प्रोसेस होता है वो अभी डिस्कस करते हैं। देखिए यहाँ जो होता है बेसिकली एक स्पेसिफिक साइट होती है, यहाँ पर एक स्पेसिफिक साइट होती है, एक रिसेप्टर साइट होती है, उसको अपन क्या कहते हैं, ये जो आपके, अ, लाइट चेन और एच चेन का जो फ्रंट पोर्शन है इसके ऊपर एक, अ, स्पेसिफिक साइट होती है जहाँ पर हमने डॉट बनाए हैं, इसको हमारे फ्रेंड्स कहते हैं एंटीजन बाइंडिंग साइट। इसको क्या बोलते हैं, एंटीजन बाइंडिंग साइट या एंटीजन बाइंडिंग रिसेप्टर। इसको क्या बोलते हैं, antigen, that is the antigen, antigen binding site. तो आपके कोई भी जब बैक्टीरिया वायरस होगा इसको अगेन अपन क्या बोलेंगे, एंटीजन बाइंडिंग साइट या एंटीजन बाइंडिंग रीजन अपन कह सकते हैं। जब भी कोई बैक्टीरिया वायरस आपकी बॉडी के अंदर एंटर करेगा तो आपके जो immunoglobulin, जो immune system है वो आपका immunity प्रोड्यूस करेगा, और immunity जब प्रोड्यूस होकर एंटीबॉडी जो प्रोड्यूस करेगी वो एंटीबॉडी जो होती है आपके immunoglobulins के रूप के अंदर, जब ये आपके फॉर्मेशन स्ट्रक्चर होती है, यहाँ पर जो होता है एंटीजन जो होता है आपके अटैच होगा आकर, और ये जो साइट होती है आपकी क्या करती है, एंटीजन को कनेक्ट करती है और एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बनाती है। तो यहाँ पर आपका एंटीजन आएगा, जब आपका एंटीजन यहाँ पर आएगा तो ये जो रीजन होता है हमारे फ्रेंड्स, यहाँ हमने रीजन बनाए हैं, ये क्या करता है, पर्टिकुलर एंटीजन आएगा उसके अकॉर्डिंग रिएक्ट करती है। मान लीजिए फ्लू का वायरस आया तो उसके अकॉर्डिंग वो immunity प्रोड्यूस करेगी। मान लीजिए कोई, आ, अम, अदर, अ, डिजीज कंडीशन का वायरस आया तो उसके अकॉर्डिंग वो रोल करेगी। मान लीजिए वो कोई वायरल फ्लू का है, वो कोई बैक्टीरियल फ्लू है या कोई फर्दर क्रॉनिक इन्फेक्शन का आया तो वो उसके अकॉर्डिंग ये रीजन चेंज होता है। इसीलिए इसी रीजन को क्या कहा जाता है हमारे फ्रेंड्स, वेरिएबल रीजन कहा जाता है। इसलिए इसको क्या बोलते हैं, वेरिएबल रीजन। और ये जो फर्दर प्रोसेस है पूरा ये कांस्टेंट रहता है, ये कभी अपनी केमिकल स्ट्रक्चर में चेंजेस नहीं करता है। तो आई बात समझ में आपको कि इसको क्यों वेरिएबल रीजन कहते हैं और इसको क्यों कांस्टेंट रीजन कहते हैं। सिंपली हमने जानने की कोशिश की है। एक और फर्दर, अ, रीजन होता है, देखिए इन दोनों के बीच का ये रीजन है यहाँ पर, इसको बोलते हैं my dear friends hinge region. क्या बोलते हैं, हिंज, हिंज रीजन, है ना। और ये आपके फर्दर यहाँ देख रहे होंगे ना, ये थोड़ा सा एक कर्व बन रहा है यहाँ पर, ये जो कर्व बन रहा है इस कर्व को बोला जाता है जे रीजन या जे साइट, है ना। क्या बोलते हैं, जे रीजन, इसको जे रीजन, क्योंकि ये जो होता है बेसिकली ऐसे ऊपर जाके ऐसे कर्व करता है तो उल्टा जे शेप का बनता है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, जे रीजन। अब हमने जो यहाँ वेरिएबल रीजन पढ़ा है, यहाँ पर मान लीजिए ये जो हमने देखा कि जो वायरस या एंटीजन आएगा वो यहाँ पर बाइंड बाइंड होगा इस साइड के ऊपर। जब ये इसके ऊपर बाइंड होगा तो ये वेरिएबल रीजन अपने आप उसके अकॉर्डिंग अपनी immunity चेंज करेगा, अपने स्ट्रक्चर चेंज करेगा और उसके अकॉर्डिंग उससे फाइट करेगा। लेकिन इस रीजन के अंदर भी एक और रीजन होता है, इसके अंदर भी कुछ रीजन्स होते हैं जिसको हल्का हल्का अपन यहाँ शो करते हैं। देखिए ये जो छोटे छोटे डॉट है, ये जो लाइट साइड हमने एक और बनाई है, इसको भी एक नाम से जानते हैं क्योंकि ये इसके और पास में होता है इस वेरिएबल रीजन में भी, और वो क्या होता है इस एंटीजन के अगेंस्ट और स्पेसिफिक एंटीबॉडी बनाता है। इसलिए इन रीजन को क्या कहते हैं हमारे फ्रेंड्स, इसको बोलते हैं हाइपर वेरिएबल रीजन। उसको क्या बोलेंगे, हाइपर वेरिएबल रीजन, जो क्या करेंगे आने वाले एंटीजन से अपने एक स्पेसिफिक immunity का फॉर्मेशन करेंगे, तो इसको क्या बोलते हैं, हाइपर वेरिएबल रीजन। ये जो होते हैं बेसिकली इसको कहते हैं हाइपर वेरिएबल रीजन्स, ठीक है। तो ये हमने कुछ केमिकल स्ट्रक्चर के अंदर देखी कौन कौन से वेरिएबल होते हैं, कौन से कांस्टेंट होते हैं, कौन इनके बीच में डाइसल्फाइड का बॉन्ड होता है, और ये जो आपके हिंज रीजन होता है, हिंज का मतलब होता है जैसे हम घर का कभी दरवाज़ा खोलते हैं ना तो दरवाज़ा हमेशा ऐसे खुलता है, तो ये ऐसा नहीं लग रहा कि भी ऐसे दरवाज़ा था और ये ऐसे खुल रहा है। हम पढ़ते हैं हिंज जॉइंट पढ़ते हैं, है ना, जो ऐसे इस टाइप से रोटेटरी मूवमेंट करते हैं बेसिकली, ठीक है, जो हिंज का फॉर्मेशन बेसिकली यहाँ पर करते हैं, इसलिए इसको हिंज रीजन बोला जाता है according to their anatomical structure. तो हमने ये देखी बेसिकली इसके स्ट्रक्चर वाई शेप का होता है, कौन होता है, immunoglobulins. अब अपन देखें कि यहाँ पर immunoglobulins के टाइप कौन से होते हैं, सवाल आपके वहीं से बनेगा और मेन फोकस आपके वही होना चाहिए, कौन कौन से टाइप होते हैं विट्रिक्स, अभी अपन पढ़ने की कोशिश करते हैं।